बिल्कुल ऐसे एक दूसरे से को रिलेटेड करके ही तो याद करना पड़ेगा। मैं तो ऐसे ही करता हूँ, कोई हिस्ट्री के अंदर, इतिहास के अंदर मैंने सारे जो सन है उसको डेट है वो परिवार फैमिली के अकॉर्डिंग कि भाई इस दिन, हाँ तो ऐसे होते हैं ना कि भाई फलाने दिन मेरे घर में ये काम हुआ था, उस दिन ये युद्ध हुआ था, उस दिन ऐसा हुआ था। जैसे आ, मेरा बर्थडे है मान लो इलेवन जनवरी, इलेवन जनवरी के अंदर राजस्थान के अंदर राव चंद्रसेन की मृत्यु हुई थी मारवाड़ में। राव चंद्रसेन जिसे मारवाड़ का भूला बिसरा राजा कहा जाता है। राव चंद्रसेन को प्रताप का अग्रगामी कहा जाता है। तो राव चंद्रसेन की अंतिम समय में जो मृत्यु होती है वो आपके सोजत की पहाड़ियों में होती है। तो वो इलेवन जनवरी यानी कि ग्यारह जनवरी के दिन होती है और ग्यारह जनवरी को मेरा बर्थडे है। तो ऐसे याद कर लिया मैंने कि राव चंद्रसेन जिस दिन मरा उस दिन एक मारवाड़ में और चंद्रसेन पैदा हुआ। तो ये <laughs> बिल्कुल राव चंद्रसेन द्वितीय, ठीक है ना। तो इलेवन जनवरी को मैंने ऐसे को रिलेटेड करके याद किया। हेलो नमस्कार प्यारे साथियों, Online Sarthi यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका मित्र संपत राज। आप कैसे हैं? एकदम मस्त होंगे जी। बिल्कुल, आज जो अपना चैप्टर रहेगा वो एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जो आपके सिलेबस के अंदर का टॉपिक रहने वाला है, जो सिलेबस में एकदम साफ लिखा नहीं होता है। यानी कि काफ़ी लोग होते हैं जो सिलेबस को पॉइंट टू पॉइंट चलते हैं। ये सिलेबस के अंदर से पूछे जाने वाले ऐसे कुछ टॉपिक होते हैं जिसको आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, पशुओं से संबंधित और पशु रोग और इनसे संबंधित जो भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई संस्थान बन रखी है उनके बारे में बहुत से एग्जामों में क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये कोई एक सिलेबस का पार्ट नहीं है, फिर भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो भीड़ से हटकर कुछ अलग पढ़ना पड़ेगा, कुछ अलग करना पड़ेगा, तभी तो जाके सिलेक्शन होगा। तो आज की क्लास में आपका स्वागत है। बिल्कुल थोड़ा क्लास में टाइम लग रहा है, उसके लिए भी मैं माफ़ी चाहता हूँ आप सभी ऑफलाइन विद्यार्थियों से भी और मेरे ऑनलाइन परिवार से भी। हाँ, अभी एक दो दिन अपना थोड़ा शेड्यूल डिस्टर्ब है। आज मुझे जैसे भी टाइम मिला, मैंने कहा मैं छोटा भी टॉपिक पढ़ाऊँगा पर पढ़ा के ज़रूर आऊँगा। तो बिल्कुल आप लोगों को देखते हैं तो मज़ा आ जाता है, और आज तो फिर मैं शुरुआत ही आप लोगों से कर रहा हूँ तो मज़ा और ही और रहेगा, ठीक है। हाँ, तो इसमें जो अपना जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा अनुसंधान केंद्र। पहले पूरा पढ़ा रखा मैंने अनुसंधान केंद्र का एक वीडियो पूरा।
अपने जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम है उसके अंदर रिकॉर्डेड में पड़ा है ऐप के अंदर, हाँ तो वहाँ जाके देखना, तेरे को मिल जाएगा, ठीक है ना। हाँ भाई, तो इससे पहले मैंने एक अनुसंधान केंद्र का टॉपिक कंप्लीट पढ़ाया है, वो भी आप जरूर देखना। और आज होगा आपके पशुपालन से संबंधित कोई भी संस्थान है उनसे संबंधित जो जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं या पूछे जाने की संभावनाएं हैं उसके बारे में अपन बात करते हैं। तो एक दो कोई पशु संस्था का नाम बताओ थे, एक दो कोई ऐसा नाम हो। हाँ, जैसे केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र जोहड़बीड़ बीकानेर, जूते पड़ेंगे। केंद्रीय ऊन अनुसंधान एवं संस्थान संस्था है, केंद्रीय ऊन अनुसंधान संस्था है वो बिल्कुल कहाँ पर है? अविका नगर टोंक के अंदर है। कहाँ पर है? जोड़बीड़ बीकानेर में। तो ऊँटों का है, किसका है? ऊँटों का। चलो हम बात करते हैं, हम बात करते हैं आज कौन कौन सी संस्था के बारे में आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उससे रिलेटेड करके अपन सारे के सारे आज कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर करेंगे, ठीक है। चलो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय पशुधन अनुसंधान संस्थान, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात करते हैं अपन तो बिल्कुल अंतर्राष्ट्रीय पशुधन, बिल्कुल अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पशुधन अनुसंधान संस्थान, तो ये कहाँ पर है भाई सबसे इंपॉर्टेंट। चलो भाई बताओ, अंतर्राष्ट्रीय पशुधन अनुसंधान संस्था है वो आपके कहाँ पर है? बिल्कुल ये कहाँ पर है और इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई भी मेरे बर्थडे ईयर में। बिल्कुल ऐसे एक दूसरे से को रिलेटेड करके तो याद करना पड़ेगा। मैं तो ऐसे ही करता हूँ, कोई हिस्ट्री के अंदर, इतिहास के अंदर मैंने सारे जो सन है उसको डेट है वो परिवार फैमिली के अकॉर्डिंग कि भाई इस दिन, हाँ कोई ऐसे होते हैं ना कि भाई फलाने दिन मेरे घर में ये काम हुआ था, उस दिन ये युद्ध हुआ था, उस दिन ऐसा हुआ था। जैसे आ, मेरा बर्थडे है मान लो इलेवन जनवरी, इलेवन जनवरी के अंदर राजस्थान के अंदर राव चंद्रसेन की मृत्यु हुई थी मारवाड़ में। राव चंद्रसेन जिसे मारवाड़ का भूला बिसरा राजा कहा जाता है।
राव चंद्रसेन को प्रताप का अग्रगामी कहा जाता है। तो राव चंद्रसेन की अंतिम समय में जो मृत्यु होती है वो आपके सोजत की पहाड़ियों में होती है। तो वो 11 जनवरी यानी कि 11 जनवरी के दिन होती है और 11 जनवरी को मेरा बर्थडे है। तो ऐसे याद कर लिया मैंने कि राव चंद्रसेन जिस दिन मरा उस दिन एक मारवाड़ में और चंद्रसेन पैदा हुआ। तो ये <laughs> बिल्कुल राव चंद्रसेन द्वितीय, ठीक है ना। तो 11 जनवरी को मैंने ऐसे को रिलेटेड करके याद किया। इसमें काफ़ी ऐसी संस्था होगी जो आपके बर्थडे या इसके इर्द गिर्द या आपके ऐसा कोई डे है उससे रिलेटेड मिलेगी, तो ध्यान रखना। तो इसका जो मुख्य मुख्यालय है वो आपके नैरोबी के अंदर है। इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है आपके? बिल्कुल नैरोबी। और नैरोबी आ रखा है आपके केन्या के अंदर आ रखा है नैरोबी। और इसकी स्थापना हो रखी है आपके 1994 के अंदर। इसकी स्थापना कब हुई? 1994 के अंदर। तो अंतर्राष्ट्रीय पशुधन अनुसंधान संस्थान है, इसका मुख्यालय केन्या के अंदर है और इसकी स्थापना कब हुई आपको पता होना चाहिए। अब केंद्रीय बकरी के बारे में आ जाए, चाहे भेड़ के बारे में आ जाए, चाहे ऊंट के बारे में, ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्था के बारे में पूछे तो ये आपके मथुरा के अंदर आ रखी है। कहाँ पर आ रखी है? मथुरा के अंदर। तो अगला देखो भाई, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर आ रखी है? क्लास तो बेटा रेगुलर ही होती है, देखो कुछ काम हो जाते हैं हम लोगों के भी, और और तो क्लासें हो रही है ना रेगुलर, फिर कहाँ दिक्कत आ रही है आप लोगों को? अब यार पढ़ाने वाला हूँ मैं, एक सब्जेक्ट है इतने, तो दूसरे भी तो सर पढ़ा रहे हैं ना, कहाँ दिक्कत कहाँ आ रही है मुझे बताओ। मैंने आपके राजस्थान की कल्चर कंप्लीट करवा दी, राजस्थान की हिस्ट्री कंप्लीट करवा दी और पशुपालन वाला भाग चल रहा है, और क्या चाहिए आपको? जिसमें अपना सारथी वाला बेस तो हमने कंप्लीट भी कर दिया। 10-20 दिन के अंदर आपका ये सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा ना, 20 दिन मैक्सिमम 20 दिन, ठीक है ना, 20 दिनों में सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। हम देखो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान है, ये आपके कहाँ पर है? ये बिल्कुल मथुरा के अंदर है। कहाँ पर है भाई? मथुरा के अंदर है। मथुरा।
पॉसिबल नहीं होगा, जैसे मुझे टाइम मिलेगा उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। बिल्कुल मैं ऑनलाइन विद्यार्थियों से भी माफ़ी मांग रहा हूँ कि क्लास से आप बोल रहे हो कि सर कंटिन्यू डालो, बिल्कुल या ऑफलाइन होगी तब आपके ऑनलाइन होगी, तो इस बात का खेद है मुझे और दुख भी है, पर भरोसा रखें मैं बहुत जल्द बहुत अच्छा करने वाला हूँ। कल शाम को आठ बजे मेरी लाइव क्लास आ रही है और उसके अंदर जो आप लोगों ने प्यार दिया है, जो इक्यावन के का Online Sarthi परिवार है, आप सभी विद्यार्थियों का जो भरोसा है, उस भरोसे को लेकर जो आप लोगों ने मेरा दिल जीता है या फिर मैं आप लोगों का दिल जीता हूं, उनको लेकर कल रात आठ बजे लाइव क्लास होगी और तीन बड़े धमाके करने वाला हूं, तीन बिग सरप्राइज लेके आने वाला हूं। तो आप लोगों को भी फ़ायदा मिलेगा उसका, ठीक है ना, ऑनलाइन वालों के साथ आपको भी मिलेगा। तो लॉट ऑफ सरप्राइज आपको मिलने वाले हैं, तो वो क्लास आप मिस ना करिएगा, मैं अभी बता देता हूँ, ठीक है ना। बीस तारीख रात आठ बजे लाइव क्लास होगी अपनी, वो देखना न भूले। कौन कौन से हैं आपके हित में, केवल और केवल विद्यार्थी हित में, ठीक है ना। बिल्कुल आप याद करेंगे मुझे कि क्या सरप्राइज मिला है, ठीक है ना। चलो, ये जो संस्थान है ये आपके मखदमू मथुरा के अंदर है, मखदमू मथुरा। देखो अब इनके अगर आपको सन याद हो जाए तो बेटर है, ज़्यादा रटने की आवश्यकता नहीं है ना। बिल्कुल अपन लिख लेते हैं, आपको मैं लिखा दूं, बस इतना ध्यान रख लेना, तुम्हें याद होए तो ठीक, नहीं तो दस बार लिखो याद हो जाएगा। बस लिखने का यही तरीका है कि जितना आप लिखेंगे उतना ही आपको याद होगा। राष्ट्रीय पशु आनुवांशिक संसाधन ब्यूरो, जो मैं बार बार जब नस्लें पढ़ा रहा था तो मैं आपको एक ही कह रहा था कि ये नस्लें किन के द्वारा प्रमाणित की जाती हैं, तो ये नस्लें की जाती हैं आपके राष्ट्रीय पशु आनुवांशिक संसाधन ब्यूरो। अब बताओ एग्जाम आ सकता कि नहीं आ सकता? इसका जो मुख्यालय है वो आपके करनाल हरियाणा के अंदर है, करनाल हरियाणा, करनाल हरियाणा के अंदर है। और इसकी जो स्थापना है वो हुई थी आपके 1985 के अंदर, 1985 के अंदर। तो ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, थोड़ा सा ध्यान रख लेना आपको, ठीक है ना। ऐसे सवाल हमेशा पूछे जाते हैं।
हाँ बिल्कुल। हम देखो ऐसे याद करना कि भाई 1985 के अंदर और किन की स्थापना हुई थी, तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र। हाँ बताओ भाई कहाँ पर है? खड़ी हो मनीषा, तू खड़ी हो। हम्म, बता। केंद्रीय भैंस, बिल्कुल केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? थोड़ी शर्म करो तुम लोग। देखो जितना मैं लड़कों को डांटता हूँ उतनी लड़कियों को डांटता हूँ, मैं पहले बता देता हूँ, मुझे बराबर अधिकार है। तो फिर भैंस वाला पूरा टॉपिक आपको पढ़ा रखा है और उस समय मैं मतलब चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा था, ओ आ रहे सर समझ में आ रहा है, आ रहे सर, आ रहे सर, क्या आ रहे हैं ऊपर से? ऐसे थोड़ी होता बेटा, समझो आप इस चीज को, ठीक है ना। हम्म, चलो देखो, केंद्रीय, केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र, भैंस अनुसंधान केंद्र, ये भी आपके केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र हैं, ये भी आपके कहाँ पर मिलेगा? ये हिसार हरियाणा के अंदर मिलेगा आपको। कहाँ पर मिलेगा बेटा? हिसार हरियाणा। मेरी बात का बुरा नहीं मानना है, क्योंकि पिता और गुरु बराबर होते हैं, है ना बेटा। हमें डांटने का पूरा अधिकार है, मारने का भी अधिकार है। तुम बदमाशी करोगे तो मारेंगे हम, तुम नहीं पढ़ोगे तो डांटेंगे हम, ठीक है ना। और अपनी भाषा में कहें मायना पाड़ने का भी पूरा अधिकार है हमें, ठीक है ना, पूरा पूरा अधिकार है। ठीक है, हो गया। चलो अब दो मैं एक साथ लिखा देता हूँ आपके, जो बार बार एग्जाम पूछे जाते हैं। एक पूछा जाएगा आपके केंद्रीय भेड़ ऊन, भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र, अनुसंधान केंद्र, ठीक है ना। और एक पूछा जाएगा आपके केंद्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? ये सब बेटा पढ़ा रखे हैं आपको, तभी तो आप बोलेंगे ना। चलो, केंद्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, ठीक है ना। तो केंद्रीय भेड़ की बात करें, भेड़ तो ये हो जाएगा आपके अविका नगर, मालपुरा टोंक, मालपुरा टोंक बासठ के अंदर, उन्नीस सौ बासठ। केंद्रीय एवं ऊंट अनुसंधान केंद्र है ये आपके कौन सा बीड़? जोहड़ बीड़। और कौन सा बीड़? जोहड़ बीड़। कौन सा नेर? बिल्कुल बीकानेर, जोहड़ बीड़ बीकानेर। अरे कौन सा नेर? बीकानेर, जोहड़ बीड़ बीकानेर, ठीक है ना। हम्म, जोहड़ बीड़ बीकानेर। तो कितनी हो गई? अंतर्राष्ट्रीय पशुधन अनुसंधान संस्थान है वो केन्या के अंदर है। केंद्रीय बकरी वाली आ जाइए आप मथुरा में। राष्ट्रीय पशु अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो कंडाल हरियाणा में है, जो पशु पसारी जो जितने भी जो पशु होते हैं उसकी नस्लों का ब्यूरो देता है। केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र हिसार में था के। केंद्रीय भेड़ ऊन अनुसंधान केंद्र अविकानगर टोंक में है। केंद्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र जोड़बीड़ बीकानेर में। अच्छा, इसकी स्थापना 94 में हुई, 1984, 94 नहीं 1984। तो हमें देखो मैंने तीन और तीन छः कितनी संस्था लिखी छे, छाप लिया, जल्दी से छापो, एक मिनट में लिख लो, ठीक है। चलो हम आगे देखो, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड, बिल्कुल पुरहीपुर जोधपुर, पुरहीपुर जोधपुर, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड जोधपुर, बिल्कुल। और राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड लिखा था, याद करो, डेयरी के अंदर जो आ रहा था बोल दिया। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड है वो आपके पूरे ही पुर जोधपुर में, कहाँ पर है? जोधपुर में, ठीक है ना। हम आ जाओ डेयरी, क्या जाएगा भाई? डेयरी। डेयरी के बारे में हंड्रेड परसेंट सवाल आ सकता है आपके। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड बिल्कुल आनंद गुजरात के अंदर है। कहाँ पर है भाई? आनंद। कौन सी रात? अरे रात ही रात गुजरात। कौन सी रात? आधी रात नहीं गुजरात। <laughs> बट गया आधी रात, आधी रात नहीं गुजरात। राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान, बिल्कुल। देखो भाई घोड़ा सबसे ज्यादा मारवाड़ में तो, अच्छा घोड़े की सर्वश्रेष्ठ नस्ल बताओ, पढ़ा रखा है। हम्म बिल्कुल। काठियावाड़ी किसकी नस्ल है? घोड़े की है। मारवाड़ी घोड़े की है। हाँ तो जो राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान संस्था है वो कहाँ पर है? उसके अंदर साफ लिखा रखा आपको, पीछे के नोट्स खोलो, नोट्स खोल पीछे के, ठीक है ना। राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान संस्थान बता। हाँ अब कैसे याद आई? बस देख लिया, पेपर पलट दिया। हिसार हरियाणा, हिसार हरियाणा। अरे यही तो आपके एग्जाम आएंगे, ठीक है ना। चलो राष्ट्रीय चिकित्सालय या फिर पक्षी चिकित्सालय के बारे में पूछ ला आपको। राष्ट्रीय चिकित्सालय पक्षी चिकित्सालय, तो कौन सी नगर आ जाएगी? कौन सी नगर आ जाएगी भाई? इज्जत, इज्जत। और इज्जत नगर कहाँ पर है? यूपी के अंदर। इज्जत नगर कहाँ पर है? यूपी में। आज यूपी वालों का पेपर आउट हो गया भाई, बड़ा दुख हुआ मुझे ये सुनकर, बड़ा दुख हुआ मुझे। देखो राजस्थान में हो रहे थे और राजस्थान से धीरे धीरे यूपी में भी लीक हो गया। कितने कितने विद्यार्थियों के, अब इन लोगों को थोड़ी समझ में आता है भाई।
ऐसे को सीधी फांसी की सजा होनी चाहिए। जो पेपर आउट कर रहा है सीधी फांसी की सजा दो उनको, उनके घर बर्बाद कर दो, उनकी संपत्ति नष्ट कर दो और उनको आजीवन जेल मत करो। इतने लाखों विद्यार्थियों का जो भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। मैं सी, मैं सीधी बात कह रहा हूँ, मेरी ये क्लास लाइव भी चल रही है, मैं सीधा कह रहा हूँ। देखो मैं साफ शब्दों में कह रहा हूँ, जो जो पेपर आउट कर रहे हैं, जो पेपर माफिया है राजस्थान के अंदर, उन पेपर माफियों का एक ही इलाज है, उनकी संपत्ति बर्बाद करो। संपत्ति बर्बाद करने के बाद जो जो उनके साथ जुड़े हुए हैं जितने भी संगठन, उनको भी बर्बाद करो और उनको बर्बाद करने के बाद उसको उम्र कैद नहीं, उनको सीधी फांसी की सज़ा दो भाई। लाखों विद्यार्थियों का करियर बर्बाद कर देते हैं, हजारों माँ बापों की रोटियां छीन लेते हैं। क्या होता है, एक विद्यार्थी एक विद्यार्थी जब अपने घर से कुछ पैसे लेकर शहर पढ़ने के लिए आता है, एक वो विद्यार्थी जो अपनी गाय भैंस बेचकर उनके पैसे लेकर पढ़ना आता है, एक वो माँ जो अपने जेवरात गिरवी रखकर अपने बेटे की कोचिंगों में फीस भरती है, वो पाँच पाँच महीने पीजी में रहता है, हॉस्टल में रहता है, और इतनी मेहनत के बाद अगर ऐसी घटना होती है, बड़ी निंदनीय घटना है। इनके खिलाफ सरकार को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। मैं कहता हूँ बिल्कुल सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। और ऐसे नरसंहार जो राक्षस हैं, मैं तो राक्षस ही कहूँगा, ऐसे जो राक्षस लोग हैं उनको जीने का कोई अधिकार नहीं है, जो लाखों विद्यार्थियों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसी घटनाएं सुनते हैं ना, मन उदास हो जाता है। जब मैंने सुना है कि यूपी पुलिस का पेपर आउट हुआ, बड़ा दुख हुआ मुझे। ध्यान रखना चाहिए सरकार को, है ना। चलो, तो ये इज्जत नगर है। कौन सी नगर है? इज्जत नगर। राष्ट्रीय चिकित्सालय पक्षी या पक्षी चिकित्सालय है, वो कौन सा नगर है भाई? इज्जत नगर है। राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्था, राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान, डेयरी नहीं दुग्ध, राष्ट्रीय दुग्ध की मैं बात करूं, राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्था, वो मिलेगी आपको करनाल हरियाणा के अंदर। कहाँ पर मिलेगी बेटा? करनाल हरियाणा। कहाँ मिलेगी? करनाल हरियाणा। तो देखो इससे पहले मैंने तीन चार लिखा है, देखो अंतर्राष्ट्रीय पशुधन अनुसंधान केंद्र है, लिखा है मैंने, ठीक है ना। उसके बाद केंद्रीय बकरी, राष्ट्रीय पशु, केंद्रीय भैंस, केंद्रीय भेड़, केंद्रीय ऊंट, सबके सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना।
बिल्कुल सब सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ओके, उसके बाद आ गया केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड जोधपुर, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड आनंद गुजरात, ठीक है ना। इसके बाद आ जाएगा राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान, ठीक है ना। और राष्ट्रीय चिकित्सालय पक्षीवाड़ा इज्जत नगर आ गया, कहाँ पर आ गया? इज्जत नगर, ठीक है ना। और ये इसकी स्थापना भी हुई उन्नीस सौ तेरह में हुई थी। राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्थान है वो आपके करनाल हरियाणा के अंदर है। कहाँ पर बेटा? करनाल हरियाणा के अंदर है। इसकी स्थापना तो ठीक है, चलो अच्छा इसके लिखूँ, स्थापना लिखूँ, याद हो जाएगा आपको, चलो लिखो। सबसे पहले केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड की अपन बात करें। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड की स्थापना है वो 1987 के अंदर, 1987। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड 1985, ठीक है ना, 85 नहीं 65, 1965, 1965, बिल्कुल सही, 1965 के अंदर हुई थी। ये ये सवाल तो बहुत बार आ रखा है, ठीक है ना। और राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान संस्थान की बात करूँ तो 1986 के अंदर हुई थी, ठीक है ना। और इसकी मैं बात करूँ तो 1913, 1913 के अंदर, और ये 1923 में हुई थी। कब हुई थी? 1923 में। चलो ठीक है, ठीक है, इंपॉर्टेंट तो कहीं से भी सवाल बन जाए, सवाल सवाल तुम्हें पूछ के थोड़ी बनेगा, और तुम्हें पूछ के बनता तो शायद पेपर का लेवल कुछ और होगा, ठीक है ना। हम्म अब देखो भाई, राष्ट्रीय सुअर अनुसंधान संस्था कहाँ पर है? सुअर के बारे में पूछ ले, दो चार है, लिख लो, इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय सुअर अनुसंधान संस्थान ये आपके हैं भाई गुवाहाटी असम के अंदर है। कहाँ पर है? गुवाहाटी सम ही सम असम। कौन से सम में है? असम के अंदर है। सुअर के बारे में पूछे जाता है, सुअर के मांस को क्या कहा जाता है, ऐसे भी सवाल आ रखा है। बिल्कुल, सुअर के मांस को क्या कहते हैं? बकरी के मांस, भैंस के मांस, गाय के मांस, गाय के बछड़े का मांस भी पूछा जाता है। तो फिर हाँ, सवाल कहीं से भी आ सकता है, बिल्कुल सवाल कहीं से भी बन सकता है, वो तुम्हें पूछ के नहीं बनेगा, वो तुम्हें पूछ के बनाता तो फिर तो कहीं से भी बन जाएगा ना, ठीक है ना। <laughs> तुम्हें पूछ के कभी नहीं बनाएगा, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके। चलो एक लिख लो।
भारतीय चारा, भारतीय चारागाह व चारा अनुसंधान केंद्र, अनुसंधान संस्थान। मेरा आज क्लास लेने का मुख्य उद्देश्य यही था कि 20 तारीख को जो क्लास है वो उसके लिए मैंने आपको बता दिया भाई। 20 तारीख को जो क्लास होगी वो बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है जो आप ज़रूर देखना, ठीक है ना। ये झांसी के अंदर है, कहाँ पर बेटा? झांसी, उत्तर प्रदेश। कौन सा देश? उत्तर प्रदेश, ठीक है ना, झांसी उत्तर प्रदेश। 1962 मूवी लिखने की जरूरत नहीं है, उन्नीस सौ बासठ में हुई थी भारतीय चारागाह वो अनुसंधान, लिखूं उन्नीस सौ बासठ लो लो 1962, ठीक है। सुअर का तो कोई ज़रूरी नहीं, ठीक है ना, सुअर का इतना इतना कोई विशेष सुअर नहीं है बिल्कुल। एक कुक्कुट पालन का लिख लेते हैं, कुक्कुट पालन परियोजना, और इसका जो मुख्यालय है वो आपके कौन सा बाद? हैदराबाद में। कहाँ पर है? हैदराबाद। कौन सा बाद? हैदराबाद। और कोई हो तुम्हारे दिमाग में बता दो, अभी तो मैं लिखा दूँ, अभी तो लिखा दूँ, हाँ लिखा दिया ना ऊँट का, केंद्रीय ऊँट अनुसंधान। भैंस का वल्लभनगर भैंस प्रजनन केंद्र है बेटा, वो वल्लभनगर उदयपुर के अंदर है, जो भैंस प्रजनन केंद्र है। हाँ, और भैंस का जो राष्ट्रीय स्तर पर अनुसंधान केंद्र है वो मैंने आपको लिखा दिया, ठीक है ना। सुअर का लिखा दिया ना आपने, बिल्कुल ये इंपॉर्टेंट है, हाँ बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। खुरपका मुंहपका रोग, खुरपका मुंहपका रोग परियोजना का निदेशालय, खुरपका मुंहपका रोग परियोजना का जो निदेशालय है वो कहाँ पर है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। निदेशालय लिख लो, निदेशालय, निदेशालय मुक्तेश्वर यूपी के अंदर है। कहाँ पर है बेटा? मुक्तेश्वर यूपी, यूपी। तो देखो इंपॉर्टेंट कुछ संस्थाएं मैंने अपन काफ़ी संस्थाएं लिख ली, चार इधर लिख ली, चार के बाद देखो ये इधर लिख रखी है, चार और तीन पाँच और चार नौ इधर लिख ली, और अपन ने यहाँ पर काफ़ी लिख ली। ऐसे मिलाकर ये दस पंद्रह संस्था है जो आपके एग्जाम में बार बार पूछी जाती हैं, तो थोड़ा विशेष रूप से ध्यान रखें कि आप इसको बिल्कुल, इसको कुछ नहीं है, एक मैप बनाओ और मैप बना के उसके अंदर छाप दो। भारत का मैप बनाना, एक भारत का मैप बनाने के बाद उसके अंदर लिख लेना, याद हो जाएगी।
ठीक है ना। और फिर नहीं तो मैं टेस्ट में डालूंगा तो मत ही याद हो जाएगी, तो टेंशन ही मत लियो, ठीक है। चलो आठ बजे वाली क्लास जरूर देखना। हाँ ऑनलाइन विद्यार्थियों आप लोग भी कल आठ बजे लाइव क्लास होगी अपनी, जिसमें बिग सरप्राइज लेकर आने वाला हूँ। तीन बहुत बड़े बड़े धमाके आप लोगों के लिए, और वास्तव में आप सोचेंगे कि क्या होने वाला है। तो इस दिन का इंतजार रहेगा आपको और मेरे को। कल मिलते हैं संडे को रात आठ बजे बिल्कुल लाइव। ये एपिसोड आप देखना नहीं भूले, ठीक है ना, ऐसे ही कहते हैं ना। बिल्कुल मिलते हैं एक अगले नेक्स्ट एपिसोड में। धन्यवाद।